Hello friends, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो अभी फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए न्यू न्यू रेसिपीज़ देखने के लिए। I hope अब तक सब्सक्राइब कर दिया होगा। तो आज लेके आई मैं aloo pyazkaparatha, जो कि मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई करा था और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी था। यहाँ पे मैंने आलू को मैश कर लिया। अब मैं इसके ऐड कर रही हूँ दो प्याज, जो कि मैंने रफली चॉप कर रखे हैं, तीन से चार ग्रीन चिल्ली। अब मैं ऐड कर रही हूँ इसमें नमक स्वाद अनुसार, हरा धनिया स्वाद अनुसार, सॉरी पिसा हुआ धनिया स्वाद अनुसार, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन पिंच हींग। और अब इससे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को। और ये पराठा खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप वीडियो को टिल एंड तक देखना मेरी रिक्वेस्ट पे, और आप बताना कि आपने ये पराठा ट्राई करा और आपको कैसा लगा। बिना फटे, बिना ही मैशअप हुए, बहुत ही इजी वे में बन जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और संडे को अगर ये सुपर और यम्मी टेस्टी नाश्ता मिल जाए तो बस पूरा दिन ही बहुत अच्छा गुजरने वाला है आप लोगों का। तो बस फटाफट हम बनाना शुरू कर देते हैं aloo pyazkaparatha. और यहाँ पे मैं आमचूर डालना भूल गई थी तो मैं अभी ऐड कर रही हूँ। और अगर आप चाहें तो स्पून की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं, बट हाथ की हेल्प से ज़्यादा अच्छे से मैश हो जाता है और सारा मिक्सचर जो मसाला है अच्छे से मिक्स होगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को पूरा देखना। अच्छे से मैश करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसे। और यहाँ पे मैंने आटा जो है वो बिल्कुल मीडियम लगाया, ना ही ज़्यादा टाइट लगाया और ना ही ज़्यादा ढीला लगाया है। सो बस फटाफट हमारा जो मसाला है वो भी रेडी हो चुका है। तो अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसीजर में। और यहाँ पे मैंने आटा लगा के रेडी कर लिया है और यहाँ पे अब बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे मेरे से एक मिस्टेक हो गई है, मैंने जो गाय की फ़र्स्ट रोटी बनाई थी, ऑफ कोर्स सबके घर में बनती है, वो वीडियो स्किप नहीं कर पाई है, तो आप उसे अवॉइड कर देना। थोड़ी देर में पराठे की रेसिपी शुरू हो जाएगी कि मैंने कैसे पराठा बनाया है। इस रोटी के बाद ही मैं पराठे की आपको वीडियो दिखाऊंगी। और यहाँ पे हमने ले लिया है लोई का सेक्शन और अब इसे हम बर्तन लगा के थोड़ा सा बेलेंगे। फिर इसके अंदर हम अपना मिक्सचर पुट करेंगे एक बॉल शेप में। आप चाहें तो स्पून की हेल्प से भी ले सकते हैं, मैं हाथ से लेके ऐसे एक बॉल रखना है। और जो भी हमें आटा आसपास है उसे अराउंड करके एक पोटली सी बना देनी है और बस हाथ से फैलाते हुए थोड़ा सा बर्तन लगा के इसे बेलेंगे। अगर आप हाथ से प्रेस कर देंगे तो आपका पराठा बिल्कुल भी फटेगा नहीं और वो इक्वली डिवाइड होके अच्छे से बेल जाएगा और उसमें बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। आप इस टाइप से एक बार पराठा बना के देखना, आपका पराठा बिना फटे और बिना ही टेस्टी बिल्कुल गर्मा गर्म रेडी होके तैयार हो जाएगा। और aloo pyazkaparatha खाने में बहुत ज़्यादा ही टेस्टी बनता है। और यहाँ पे मैंने रख दिया है तवा गैस के ऊपर और अब मैं इसके ऊपर डाल दूँगी अपना पराठा। और पराठा डालने के बाद जैसे ही वन साइड से सिक जाएगा, हम इसके ऊपर लगाएंगे गाय का देसी घी। आप चाहें तो रिफाइंड तेल जिससे आप भी सेकना चाहें सेक सकते हैं, बट हम यहाँ पे घी के पराठे मतलब घी से पराठे बना रहे हैं। और मोस्टली हमारे यहाँ घी यूज़ करा जाता है, घी या फिर नहीं तो सरसों का तेल खाने के लिए और पराठे वगैरह के लिए घी। रिफाइंड अब अवॉइड कर दिया है हमने, पहले रिफाइंड वगैरह खाते थे बट अब नहीं। और यहाँ गाय का देसी घी वन टे वन स्पून में मैंने लेके इसके ऊपर अच्छे से फैला लिया है। और अब हम इसे पलट देंगे और अदर साइड भी घी लगा लेंगे। और इसी तरीके से हमारा गर्मा गर्म aloo pyazkaparatha रेडी है सर्व करने के लिए। आप दही, हरे धनिया की चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, अचार के साथ भी। खाने में बहुत ज़्यादा यम्मी और टेस्टी लगने वाला है। आप चाहें तो चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। किसे किसे चाय के साथ पराठा खाना पसंद है मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। और आपके कमेंट पढ़ के मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है न्यू न्यू वीडियोज़ बनाने का। और desi indian chori में काफ़ी दिनों बाद कोई वीडियो आ रही है तो I hope आपको। और यहाँ पर अब मैं दूसरा पराठा भी बेल रही हूँ। इसके अंदर मैंने मिक्सचर पहले से ही डाल लिया है। और मैं क्या करती हूँ, वन साइड बेलती रहती हूँ, अदर साइड पराठा सिकता रहता है। आप में से कौन कौन ऐसे बनाता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और फटाफट मेरा ये पराठा भी तैयार हो गया है। और बस अब मैं इसे भी दोबारा तवे पे डाल दूँगी और फटाफट तवे पे डालते ही सिक जाएंगे पराठे। और मैं इसे खाने वाली हूँ दही और एक स्पेशल मसाले के साथ जो हम दही में और वो मसाला हम हर जगह मतलब फ्रेंच फ्राइज़ हुए, फ्रिटर्स हुए, पकौड़े हुए, हर टाइप में वो मसाला यूज़ करते हैं। और ये कई बार मैं ऐसे कर लेती हूँ जैसे ज़्यादा घी हो जाता है और कम घी करना होता है तो पराठे के ऊपर पराठे को डाल के कर देती हूँ इस टाइप से। मतलब कई मैंने ऐसे देखा है मोस्टली ऐसे करते हुए, तो वो मैं कर देती हूँ। और यहाँ पे मैंने दूसरा पराठा भी डाल दिया है और उसे भी हम अच्छे से वन साइड से जैसे ही सिक जाएगा उसके ऊपर भी घी लगा देंगे और अदर साइड से भी घी लगा देंगे। इसी तरीके से हमारे सारे पराठे गर्म गर्म रेडी हैं। आप फैमिली फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करना, उन्हें अच्छी लगेगी तो वो भी आगे शेयर करेंगे। और फटाफट हमारी जो फैमिली है वो वन के तक पहुंचा दो। मैं सोच रही हूँ होली पे आपके लिए न्यू न्यू रेसिपीज़ लेकर आऊँ, बट उससे पहले आप मेरी इस जो फैमिली को है उसे फटाफट बड़ा करके वन के सब्सक्राइबर तक कर दो। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो और कोई रेसिपी अगर आपको सजेस्ट करनी हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसे ज़रूर बना कर ट्राई करूँगी आप लोगों के साथ। और यहाँ पे मैंने दही के अंदर डाल दिया है वही मसाला। और ये मसाला कैसे बनता है इसे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। ये मसाला आपको हर जगह खाने में बहुत ज़्यादा ही यम्मी लगने वाला है और टेस्टी लगने वाला है।
आप ये पराठा एंजॉय करिए और वीडियो को बहुत ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिए।